हेलो गाइस वल्कम बैक दिस इस साक्षी तो ब्रह्मा स्रहमार संस्कृती का वो हतियार है जिसके इस्तमाल के बाद पूरी दुनिया में कोई नहीं बच्टा और आज हम इस हतियार से इंस्पायर कहानी की बात करने वाले हैं तो दोस्तों आप आप समझी गई होंगे कि हम किस मूवी की बात करने वाले हैं तो शरवात में हमें बताया जाता है कि सालों पहले रिशी मुञियों की तपस्या से उन्ही वरदान के रूप में ब्रह्मा शक्ती प्राप्त हुई जफ ब्रह्मा शक्ति इस धर्थी से टकराई तो और भी कई अस्त्रों का जन्म हुआ जैसे अगनी अस्त्र जल अस्त्र वायू अस्त्र और पशु पक्षियों के शक्ति से भरे अस्त्र परचानक से ब्रह्मा शक्ति की वजह से इतबाही मचने लगी मालो इस ब्रह्मा शक्ति में भगवान शिप की तीसरी आफ जितनी शक्ति हो। उस दिन सभी रिशी मुनियों ने किसी तरह ब्रह्मा शक्ति को शांत कर दिया। फिर उन्हें उस शक्ति से प्राप्त हुआ सभी अस्त्रों का राजा ब्रह्मास्त्र। जिसके बाद से रिशी मुनियों के समूने ब्रह मास के आगे सीर जुकाए और उनकी पीडिया ब्रह मास की रख्षा करती रही और इस समूमें लोगों को कहा गया ब्रहमानुश कई पीडिया और सद्या बीद गई और वक्त के साथ हम इन अस्तरों को भूलते गए पर अब शिवा नाम के बंदे की किस्मत ब्रहमाच से जुड़ी हुई है और इस दशेरे के बाद से शिवा की जिन्द की पूरी तरीके से बदलने वाली है आगे हम डेली में मोहन नाम के अमीर साइंटिस्ट को उसकी बालकनी में देखते हैं जी हाँ दोस्तों एस आर के ही ये साइंटिस्ट है तब ही वहाँ दो असेसिसंस आते हैं जो मोहन से ब्रहमास्ट का एक टुकड़ा लेने आए थे पर मोहन उन्हें अपनी बातों में उजहा का पक्स नहीं मिल रहा होता इस बीच मोहन उनका नाम करंड करते हुए एक का नाम जोर और दूसरे का नाम रफदार रखता है पर यह बकैती मोहन उनका ध्यान मटकाने के लिए कर रहा था ताकि वो अपने पैर में वानर अस्त का कड़ा पहन सके अब उस कड़े को पहनने के बाद मोहन बंदर की तरह भाग कर वहां से निकलता है उसे जोर और रफतार की गोलिया भी नहीं चूपाती मोहन उन दोनों से पकड़ाई का खेल खेलता है जब वो उने हरा देता है तो वो वानर अस्त को एक्टिव करके एक चलांग लगाता है जिसे वो आसमान में हनुमान जी की तरह ही दिखने लगता है ये देखकर जोर और रफतार समझते हैं कि मोहन वहां से भाग गया पर मोहन बड़ी चलागी से वापस अपने कमरे में आकर सामने पड़ी एक दूरबिन को उठाता है क्योंकि मोहन ने अपने जादू से ब्रमास्ट के बॉक्स को दूरबिन में बदल दिया था तब हम पर अचानक से सस्ती वांडा याने कि जुनून आकर मोहन को एक लॉकिट पहना कर उसे अपने शक्तियों से जकर कर मोहन के पैर से वानर अस्र निकाल लेती है फिर मोहन के आतों से उस पॉक्स को खुलवा कर जुनून ने ब्रमास्त का पहला हिस्सा हासिल कर लिया था वही मोहन को भी पता था कि जुनून अगर अंधेरे को ला रही है तो रोशनी भी जल ही उस अंधेरे को खत्म करने आने वाली है अब सीन कुछ दिन पीछे जाता है और हम शिवा को दशेरे में देवी मा की पूजा के साथ गाना गाते हुए बचाते हुए देखते हैं युकि शिवा एक डीजे है रावर देहन की रात में शिवा की नजर ईशा नाम की लगी पर पढ़ती है इशा को देखते ही शिवा को इससे प्यार हो जाता है पर इसी बीड़ शिवा को कुछ विजिन्स आते हैं जिससे वो बेहोश हो जाता है इसलिए वो इशा से नहीं मिल लेकिन कुछ दिनों बाद दिवाली की रात एक कलब से निकलते वक शिवा को इशा दिखती है और वो अपने दोस्तों के साथ इशा के पीछे पीछे एक ओपन लिफ्ट में आ जाता है इशा भी शिवा से मिलने के तुरन बाद ही उसकी और एक जुडाओं महसूस कर रही थ पर एड़ दा एंड वो शिवा के साथ ही जाने का फैसला करती है शिवा और इशा के साथ उनके दोस्त भी जटों पर छलांग मारते हुए चौल में आते हैं जहां पर एक अनाध हाले है और अनाध हाले में से ही किसी एक बच्ची काच बढ़ते है तो सब केक काटने के और पर शिवा के पास एक शंक है जिसे वो मंदिर में रखता है ईशा हरान थी कि शिवा की जिंदकी में इतना कुछ हुआ फिर भी वो खुश है क्योंकि शिवा का वेवार और उसके अंदर की वाइप सी कुछ अलग है ईशा शिवा से बहुत जादा प्रिवावित होती है तब ही शिवा को विजन साने लगते हैं जिसे उसे ऐसा लग रहा था कि कोई उसे करण दे रहा है उसे विजन में देखता है कि जिनून मोहन के दिमार्ग में जाका ब्रिमास के दूसरे हिस्से के बारे में पता लगा रही थी वो दूसरा हिस्सा गनेश यानिकी नागार च के आश्रम का पता बताने वाला था पर मोहन खुद को बालकनी से नीचे गिरा कर अपनी जान दे देता है अकले दिन सुबा शिवा पड़ोसी के घर के बाहर उड़ता है तो उसे याद आता है कि पिछली रात का उसने कच्रा कर दिया था पर वहीं उसे अनाधा लेकि बच्च इशा को ढून रहा था इसे बीच उसे कर रात देके विजिन्स भी याद आ रहे थी तब ही उसकी नजर नियूस पेपर की नियूस पर जाती है जिसमें उसे मोहन की मौत के बारे में पता चलता है तो अब शिवा बहुत शॉक्ट है क्योंकि मोहन की मौत का लाइफ टेली का तो उसने अपने विजिन्स में ही देख लिया था वहीं शिवा किसी का लैप्टॉप लेकर मोहन की मौत को यूस पर देखकर कंफर्म कर रहा होता है तब ही वहां पर इशा आती है और शिवा से उसे सब सच बताने को बोलती है कि उसके साथ आखिर ये क्या हो रहा है शिवा गूगल करने पर उन्हें पता चलता है कि वह सच में वारानसी गया हुआ है रिशा शिवा से पुलिस के पास चलने को बोलती है पर शिवा को पता है कि पुलिस उसके विजिन्स वाली बातों पर विश्वास नहीं करेगी तो वो दोनों वारानसी जाने का फैसला करते हैं औ वो उससे कोई भी बात नहीं छुपाएगा शिवा ये वादा उससे करता है अब दोनों वारारसी में नाच काना करते हैं और उसी दोरान जब वो गंगा जी में एक नाव पर थे तब पानी से होते हुए आग की लहर शिवा के हातों में आ जाती है पर शिवा को उस आग से कु मारी गई थी पर वो उस समय आग से बच गया था इसलिए वो आग वाली बात किसी को नहीं बताता इन्हीं सब में शिवा ने ईशा को उसके दिल की फीलिंग्स भी बता दी थी भाहीं घाट पर ईशा जुनून से टकराती है शिवा ने भी रफ़तार को देख लिया था और अब रफ़तार के पास वानर अस्तर है जिसका इस्तमाल करके वो लंबी लंबी चलांगे मार रहा है तो उन्हों समझ गए थे कि उन्हों ने गनेश पर निजर बनाए रखी है तो शिवा गनेश को वांट करने जाता है पर तबी वहां पर रफ़तार आ गया था तो इशा र रफ़तार को महसूस हो गया था कि इशा भी उसके साथ मिली हुई है रफ़तार इशा को मारने ही वाला था कि शिवा बीच में आकर उससे लड़ने लगता है रफ़तार अच्छे से शिवा की दुनाए कर आता पर तबी शिवा के हाथ रफ़तार की गन लग जाती है पर वान अपने नंदी अस्त का इस्तमाल करके वहां से शिवा और ईशा के साथ निकल जाते हैं। रेल तो कार में शिवा उन्हीं पताता है कि कैसे उसे विजिन्स में दिखा कि जोर जुनून और रफदान ने मिलकर मोहन को मारा और वो मट यानि की आश्रम की दलाश में भी थे। अब वहां से सीधा हिमाले की और निकल पड़े थे। रास्ते में वह सब एक जगा रुपते हैं जहां पर गनेश उन्हें अपने नंदी अस्त के बारे में बताता है। वहीं शिवा गनेश से एक ऐसे अस्त के बारे में पूछने लगता है जो टुकडों में बटा है और सा करनेश के पास भी ब्रह मास का एक हिस्सा ठार जिसकी सुरक्श right करना उसका कैदव है। जैसे ही करनेश उस ब्रहम मास के टुकड़े और शिवा को विजञें साहने लगते हैं उसमें एक बंदा हाथ में त्रिशूल लिए कैट दिखता है शिवा समझ आता है कि जुनून और उसके लोगों ने उन पर नजर बनाये रखी है तो रोट के थोड़ी दूरी पर उन्हें ट्रक के अंदर जुनून और जोड दिखाई देते हैं गनेश उन दोनों को ब्रमास का टुकड़ा देकर उन्हें आश्रा में जाने को बोलता है और खुद नंदी अस्र को धारन करके उस ट्रक में एक भयंकर टककर मारते हैं जिससे उनकी हालत भी खराब हो गई थी शिवा कार ड्राइव कर रहा था तो वो उनकी कार की उपर आकर उन पर अटैक करता है जैसे तैसे वो रफदार से बचते हुए आश्राम की ओर बढ़ रहे थे और एक खाई में वो अपनी कार के साथ रफदार को भी गिरा देते हैं और वो अब आश्राम पहुँच गए थे जब आश्राम का गेट कोई नहीं खोलता तो शीवा आश्राम की अंदर जाकर उस गेट को खोलने की कोशिश करता है यहां इश्राम भी कन्फिस करती है कि वो उससे प्यार करती है तब ही उन पर रफदार हमला कर देता है इश्रा के चान बचाने के लिए शीवा पूरी ताकत से रफदार के आगे हाथ करता है तो शीवा के हाथ से आग निकल कर रफदार को जला देती है आगी दवकिती तेश थी कि लोहे का गेट तक पिंगल जाता है इशा भी घायल हो जाती है और आग की रोशनी को देखकर घर के अंदर से आश्रम की गुरू बाहर निकल कर आते हैं शिवा बेहोश हो गया था और बेहोशी में भी उसे विजन्स आ रहे थे शिवा को देखते ही गुरू को उसके अंदर की महार शक्ते का अभास हो गया था शिवा अपने विजिन्स में पहले अपने बच्पन की कुछ जलत देखता है जिसमें उसकी मा कमरे में जल रही थी और दूसरी तरफ चुनून उस शक्स के पहुँच गई थी जो कि पत्थरों में कैद था चुनून ब्रमास का एक टुकड़ा उस शक्स की मूर्ती के आगे रख कर अपने मिशन की रिपोर्ट दे कर उस मूर्ती से मदद मांगती है जो कि उनका एक साथी रफदार मारा गया और एक नया लड़का उसकी मंदल के बीच में टांगडा रहा है तो अचानक से उस मूर्ती के अंदर से बहुत सारे चमकते हुए पत्थर निकलते हैं मानो उन पत्थरों में कोई काला जादू हो इदर शिवा को भी होश आता है और वो मट के लोगों को कुझा करते हुए देखता है उन मट के लोगों के पास भी अलग अलग पफशूओं के अस्तर थे गुरू उन सब को जुनून के बारे में बता कर छुपकर रहने की सला देते हैं वहीं पर ईशा बीती जो कि शिवा को होश में देख कर वहां से निकर गव से खोने में ले जाकर हक करती है वहीं पाच बच्चे आते हैं जो अभी गुरू से उनके अस्तरों को कंट्रोल करने की ट्रेनिंग ले रहे थे अब शिवा ईशा के साथ गुरू से मिलने आता है गुरू को शिवा के अंदर एक यूद्धा और रोशनी अज़र आ रही थी जिससे शिवा पूरी दुनिया का कल्यान करता पर शिवा को उनके इस लड़ाई का हिस्सा नहीं बनना था वो आश्रम में रुकने का फैसला करता है क्योंकि गुरू शिवा को उसकी ट्रेनिंग कमप्लीट हो जाने की बात ही उसे उसके मादा पिता के बारे में बताएंगी शिवा कुछ महीनों यहीं रहने वाला था तो ईशा उसके सामान को लेने वापस मुंबई जाने वाली थी पर जाने से पहले दोनों एक दूसरे को खयार रखने को बोलते हैं च्योंकि शिवा की पावर से ईशा का हाद चल गया था ईशा के साथ सब यमट के लोग महां से चले जाते हैं उन सब की जाने के बाशिवा चुनून के बारे में गुरू को और बाते बताता है कि उसके पास बहुत सारे कोईले जैसे पत्थर हैं साथी में वो ये सब अपने गुरू के लिए कर रही है अब चुनून को प्रमासर क्यों चाईए और उसका गुरू कौन है ये उन्हें कुछ भी नहीं पता भाई अब शिवा की ट्रेनिंग उन पाच बच्चों के साथ शुरू होती है जिसमें से एक के पास नागस्तर है जो सापों से सामने वाले पर हमला करता है दूसरे के पास शीर्ड फॉर्म करने की काबिलियत है मतलब वो किसी भी शक्ती से खुद के साथ दूसरों को भी बचा सकती है थीसरे के पास नीचर की पावर है जो पेड़ पौदे में जान डालकर उन्हें हरा भरा कर सकती है चौदे के पास हवा को कंट्रोल करने की ताकत है और ये एक साथ साल का चोटा बच्चा है बस पाच्वे के पास क्रियेटर ने कुछ नहीं बताया शिवा को छोड़ कर उन सभी ने अपनी पावर्स पर कंट्रोल हासिल कर लिया है पुरू शिवा को समझा रहे थे कि अस्तर की शक्तियों को इस्तमाल करने के लिए उन्हीं खुद पर भरुसा करना पड़ता है इस्तमाल के ओपर डाल कर उन्हीं अपना गुलाम बना लेती है तब ही वो इशा को अपने सपने में देखने लगता है जो अभी उसके कमरे में शंक और उसके सामान को पैक कर रही थी तब ही वहां पर जोर आ जाता है और इशा को आश्रम का पता बताने के लिए बोलता है पर इशा की रक्षा के लिए वहां पर मट के लोग भी थे जो अपने अस्तरों की मदद से जोर को पकड़ लेते हैं पर जोर के पास अब नंदी अस्र था तो वो उनकी कैट से निकल कर महां से भाग जाता है जिसमें इशा भी गायल हो जाती है तो शिवा उटकर भागते हुए बाहर जाता है और वो इशा को कॉल करके पुछता है कि वो ठीक है या नहीं तब इशा ठीक थी वहीं घर में गुरू बताते हैं कि ईशा के प्यार की वज़ा से शिवा ने पूरे घर में छोटे-छोटे आख के गोले जला दिये हैं तो वो शिवा से मिलकर उसे समझाते हैं कि ईशा ठीक है और वो उनके लोगों के साथ वापस आ रही है शिवा को पहले से ही पता था कि ईशा ही वो बटन है जो उसकी अंदर की पावर को आउन करती है पर शिवा ये बात कुरू को नहीं बता पा रहा था क्योंकि वो आग से डरता है इसी आग की वज़ा से उसकी मा बच्पन में मारी गई और उसे एक खरोश तक नहीं आई शिवा को डर है कि उसके अंदर की आग ईशा को भी उसकी मा की तरह ही न जला दे ये सब बताते हुए शिवा की प्यार की फिलिंग्स बढ़ जाती है जिससे वहां पर लगी आग की लपटे भी बढ़ गई थी गुरू शिवा को समझाते हैं कि इशा शिव एक सरिया है क्योंकि उसकी अंदर की आग को उसका प्यार कंट्रोल करता है शिवा को प्यार था ईशा से और ईशा ही उसके अंदर की आग की ताकत को जला रही थी पर शिवा आग से डरता है जिसके बाद वो सारी रात उस आग के साथ खेलता है और अगली दिन गुरुची और बागी बच्चे के साथ आग जलाने और उसके इस्तमाल करने की प्रैक्टिस करता है धीरे धीरे पूरी तरीके से शिवा ने आगपा कंट्रोल कर लिया था वो सिफ चिंगाली की मदद से बहुत सारी अगनी को पैदा करने में शक्षम हो गया था एक तीन जंगल में ट्रेनिंग के दोरान उनी जुनून के ग्रुप का एक सैनिंग दिखता है जिसने वो पत्थर भी पहना हुआ था वो सैनिंग आश्रम को ढून रहा था उसे देख कर ही वो सब समझ जाते हैं कि वो सैनिंग इस पत्थर के वश में है तो वहाँ चल किया रहा है इसका पता लगाने के लिए वो गाउ के पास जाते हैं रास्ते में गुरुजी सब को बताते हैं कि 30 साल पहले चम ब्रमांश का समू समंदर के दीपों पर रहा करता था तब ब्रमास्र ऐसे तीन चुकडों में नहीं बटा हुआ था भाई उन सब के बीच एक वीर योधा देव था जिसने बहुत सारे अस्तरों को अपने वश में किया और वो बादशा बन गया अगनी अस्तर का देव के पास बहुत सारे अस्तर थे पर उसे ब्रम देव बनना था इसलिए उसे ब्रमास्र को हासल करने की कोशिश में आश्रम की बहुत सारे लोगों को मार दिया अब चो लोग ब्रमास्ट की पूजा करके उसे शान रखते थे उनको माणने के बाद देव ने ब्रमास्ट हासल कर लिया जिसके बाद पूरी दुनिया काप उठी पर देव ब्रमास्ट को पाने के लिए पूरी दुनिया को नस्ट करने के लिए भी तैयार था लेकिन देव को रोकने जल की देवी अमरिता सामने आई और उसने ब्रमास्र के तीन टुकड़े कर दिये। अमरिता और देव का नाम शिवा ने भी पहाड़ी पर रखे हुए नाव पर देखा था। उसी नाव पर आश्रम वालों को ब्रमास्त के दो टुकड़े मिले थे पर तीसरा टुकड़ा कहां पर है ये उन्हें आज तक नहीं पता चला साथ ही में उन सब को लगा कि आखरी लड़ाई में अमरिता और देव ने एक दूसरे की जान ले ली पर इस लड़ाई के पहले अमरिता और देव में प्यार करश्ता थाचरतें और देव ने अपने हमृता और इसका परिकों नहीं पर दिएफ ठीक दूसरे को पशुछ ना जोराकर पारे बेटका को इसका दबाताई काम दे रही थी वो सब उन्हें छुपकर देख रहे थे शिवा के हाथ में भी वो पत्थर वाली माला थी जिसको पहनने के बाद उसकी चेतना उस तीव की मूर्ती के पास पहुच जाती है जो पत्थर में कैद था शिवा उसके अंदर चला जा रहा था तब ही गुरुजी उस में उन्हें इशा मिलती है जो शिवा का समान लेकर आ गई थी जिसमें शिवा की मा की आखरी निशानी वो शंक भी था कुरू शिवा के हाथ को काट कर उसकी कुछ खून की बूंदे उस शंक पर गिराते हैं वोगि वो कोई शंक नहीं बलकि एक माया अस्त्र था जो कि सिर् में देड़ नहीं लगती कि जुनून देव के लिए ही काम करती है और उसी के लिए वो ब्रेमास्ट के टुपडे को ढूंड रही है ताकि देव को आजाद कर सकी क्योंकि उस लड़ाई के बाद अमनिता ने किसी तरह देव को कैद कर दिया था अब देव इतने समय तक बच जारे कर रहे थे पर अब हमला करकि सब को कैद कर लेती है और गुरुजी से ब्रहमास्त का δूसरा हिस्ता भी ले लिया था जुनून ने अपने सकती से उन सब कायद कर रखा था जब तक शिवा जुन को नहीं हराएगा वो इस कैद से आजाद नहीं उंगी तो वह दोनों फ नहीं चलता क्योंकि उन्होंने देव का दिया पथर पहन रखा था चुनों भी उन पर गोलियों से हमला कर देती है पर शीवा की शक्तिया न गोलियों को उन के साथ ही आजाद हो गए थे और उन्होंने जुनून और उसके साथियों पर हमला कर दिया था जिसमें इशा ब्रमास के टुकड़ों को लेकर वहां से भागती है और बाकी सब उसे जुनून के साथियों से बचाते हैं जुनून इशा के पीछे पड़ गई थी और एक कि उससे मारता हुआ इशा की और बढ़ रहा था इशा के पास वायू भी ब्रमास के तीसरे टुकड़े को लेकर आ गया था और उन्हें वहां पर पकड़ने जुनून आ गई थी और उनकी बीच में आ जाता है शिवा पर बड़ी आसाने से देव के दिये अकनी अस्त्र की म पाइदा उठा कर वायू अपनी ताकत से जुनून को खाई में गिरा देता है और इशा को बचा लेता है उधर शिवा ने भी जोर को मार दिया था पर वो खुद भी बहुत साधा घाया लो गया था और वहीं पर भी होश हो जाता है इशा खुश थी कि अब सब कुछ नॉर और देखते ही देखते ब्रहमान की शक्तिया ब्रहमास्र में आने लगती हैं जिससे शुरू होती है तबाही वहां इतनी तीज रोशनी थी कि रात में भी सवेरा हो गया था ब्रहमास्र के सबसे नजदीक थी इशा तो गुरुजी की बात मान कर शिवा चलांग मारते हुए तूटते हुए पहाडों को पार करता हुआ इशा के पास पहुंच जाता है और खुद के पीछे इशा को चुपा कर ब्रहमास्र की शक्तियों के आगे आगया था प्रिमास्ट की शक्तियां शीवा के अंदर की पूरे POTENTION को बाहर निकाल देती हैं शीवा की प्यार की आगे ब्रहमास्ट भी शांत हो जाता है और हम देखते हैं कि शीवा के अंदर सब आग मौझूद है उसे अब आग लगाने के लिए किसी चिंगारी की जरूरत नहीं है वही एंड में हमें पता चलता है कि देव भी अपनी कैट से आसाद हो गया है और ब्रहमास्र का दूसरा पार्ट देव ही आएगा जिसमें हम देव और अमरिता की कहानी जानेंगे आपको इस अस्तर और इस यूनिवर्स की कहानी कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल मत भूलिएगा आप मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार एंड टाटा बाई बाई बाई